हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Lava Yuva 3 Pro Android mobile phone में आप अपने bluetooth की कीप्स स्टॉपिंग problem को सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि जब भी हम अपने मोबाइल फोन के bluetooth को किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्ट करते हैं ना, तो हमारे bluetooth के पेज पर जो है कीप्स स्टॉपिंग लिखा हुआ आ जाता है। तो bluetooth की कीप्स स्टॉपिंग problem को सॉल्व करने के लिए करना क्या है, सबसे पहले bluetooth को बंद कर देना है। आपके फ़ोन का जो एयरप्लेन मोड है, इसे आपको एयरप्लेन मोड को चालू करना है। एयरप्लेन मोड को आपको कम से कम पाँच या दस सेकंड आपको चालू रखना है, इसके बाद बंद कर देना है, ठीक है। ये एक छोटा सा प्रोसेस है, आपको इसे एक बार करके देख लेना है, इससे ये problem सॉल्व हो जाती है, ठीक है ना। अब दोस्तों अगला काम करना है क्या है कि आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है फोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, तो इससे हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियाँ आने लगती है। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है, सबसे पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू कर लेना है। इसके बाद आपको जो है ना फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज के अंदर आपको जो है नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये ऑप्शन मिलता है सिस्टम अपडेट का, इसे टैप करना है। अब आपको जो है ना सिस्टम अपडेट के इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है या डाउनलोड इंस्टॉल लिखा हुआ दिखाई देता है, उसे आपको टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके bluetooth की कीप्स स्टॉपिंग problem सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग रीसेट करने के लिए दोस्तों कई बार ऐसा होता है फ़ोन की जो नेटवर्क सेटिंग होती है ना, कई बार ठीक से काम नहीं करती है, जिसके कारण हमारे bluetooth में कीप्स स्टॉपिंग की problem देखने को मिलती है। तो फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड रीसेट ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर आपको reset wifi mobile and Bluetooth पे टैप करना है। तो ये जो तीन सेटिंग आप देख रहे हैं ना, वाईफाई, मोबाइल डेटा, bluetooth, ये तीनों सेटिंग आपकी फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग के साथ रीसेट हो जाएगी। आपको नीचे से रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। इसके अगले पेज में दोबारा से रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। तो आपको जो है ना थोड़ी देर में यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा, ये देखिए network setting have been reset. इस तरीके से फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, जिससे आपके bluetooth की कीप्स स्टॉपिंग problem जो है वो सॉल्व हो जाएगा, ठीक है ना। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट करना है। फोन की एपीएन सेटिंग रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये नेटवर्क एंड इंटरनेट पे आपको टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको ये मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको जो है ना सबसे नीचे की साइड आना है। सबसे नीचे की साइड आपको ये एक्सेस पॉइंट नेम पे टैप करना है। अब इसका अगला पेज एपीएन का होता है। इसमें आपको सबसे ऊपर ये थ्री डॉट का ऑप्शन टैप करना है। एक छोटा सा पेज ओपन होता है, इसमें आपको रीसेट टू डिफॉल्ट पे टैप करना है। आपको नीचे यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा, ये देखिए रीसेट डिफॉल्ट एपीएन सेटिंग। इस तरीके से आपको फोन के ना एपीएन सेटिंग को रीसेट कर देना है, जिससे आपके bluetooth की कीप्स स्टॉपिंग problem सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों अगला कार्य करना ये है कि आपको अपने मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है, तो आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज आएगा ये वाला, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलता है, इसे आपको टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ही होता है हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई problem आ जाती है तो problem जो सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों अगला काम ये करना है कि फ़ोन को है ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं कोई भी, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फ़ोन को रीसेट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे delete all data factory reset पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके bluetooth की कीप्स स्टॉपिंग problem जो है सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद आपको फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपके bluetooth की कीप्स स्टॉपिंग problem जो है वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।